हेलो फ्रेंड्स ग्यान वीडियोस में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में बहुत ही मर्दपूर्ण ड्राइफ रूट किश्मिश के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ पर दोस्तों अगर आप किश्मिश को भिगोकर रोजाना इसका सेवन करते हैं तो आपको इससे और भी ज़्यादा फायदे होंगे तो आईए जानते हैं कि भीगी किश्मिश खाने का सबसे सही समय क्या है यानि भीगी किशमिश हमें किस वक खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए किशमिश खाने का सही तरीका क्या है यानि किस तरह हमें इसका सेवन करना चाहिए एक दिन में कितनी भीगी किशमिश हमें खानी चाहिए इसके साथ साथ रोजाना भीगी किशमिश खाने के क्या-क्या जबरदस फायदे होते हैं और अगर किशमिश का अधिक मात्रा में सेवन किया जाए तो इससे हमारे शरी में क्या नुकसान हो सकता है ये भी मैं आपको बताऊंगी सो फ्रेंड्स मैं आपको complete information दूँगी भीगी किशमिश के बारे में इसके लिए वीडियो बिना skip की last तक पूरा देखिएगा पर इससे पहले मेरे चैनल को जरू सबस्क्राइब करें और इस बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख पाएं दूस्तों किशमिश को dried grapes भी कहा जाता है क्योंकि किशमिश अंगूर को सुखा कर बनाया जाने वाला dry fruit है यह super food की श्रेणी में आता है और यह एक ऐसा dry fruit है जो स्वाद में naturally मीठा और हलका खटा होता है इसलिए से nature's candy भी कहा जाता है रोजाना भीगी किशमिश का सेवन करना हमारे लिए बहुत ही फायदे मन होता है क्योंकि किशमिश में भरपूर मात्रा में fiber, potassium और iron होता है इसके साथ-साथ इसमें zinc, calcium, magnesium, sodium, phosphorus, vitamin E, vitamin C, vitamin K, vitamin B6 और copper होता है पर इन सभी पोशक तत्वों का पूरी तरह से फायदा तभी मिलता है जब हम इसका सेवन सही वक्त पर और सही तरीके से करते हैं और साथ-साथ किशमिश में बहतरीन antioxidants होते हैं जो हमें कई बिमारिया होने से बचाते हैं आईए सबसे पहले हम बात करते हैं कि भीगी किशमिश खाने का सबसे सही समय क्या है दोस्तों वैसे तो भीगी किशमिश का सेवन सुबह के समय खाली पेट करना चाहिए इससे हमारे शरीर को अद्बुदलाब होते हैं पर अगर आप इसका सेवन सुबह की समय किसी भी कारण से नहीं कर पा रहे हों तो आप दिन भर में किसी भी वक किशमिश का सेवन कर सकते हैं फ्रेंड्स असल में किश्मिश खाने का सही समय आप इसे किस फायदे के लिए इस्तिमाल करते हैं उस पर पूरी तरह से डिपेंड करता है अगर आप शारिक रूप से बहुत कमजोर हो याने शरील में एनरजी महसूस नहीं होती या आपका डाइजेशन वीक रहता हो तो आपको इसका सेवन सुबर नाश्टे से पहले करना चाहिए यदि आप एक एक एतलीट है या जिम करते हैं तो आपको इसका सेवन एक्सरसाइज से 30 नट पहले करना चाहिए इससे आपको भरपूर एनरजी मिलेगी जिन लोगों को नीन की समस्या हो अच्छी नीन नहीं आती उन्हें किश्मिश का सेवन रात के वक करना चाहिए क्योंकि इसमें मैगनेशियम अच्छा होता है जो अच्छी नीन दिलाने बहुत ही सायक होता है पर एक बात का ध्यान दे दोस्तों रात को सोते वक्त इसका सेवन न करें तो बहतर है इसके अलावा आप शाम के समय अनहल्दी स्नेक्स खाने के बज़ाए किश्मिश का सेवन और भी ड्राइफ रूट्स जैसे काजू, बादाम या सीड्स के साथ करें तो इससे आपकी बूग कम हो जाएगी जिससे आपको वेट लॉस करने बहुती मदद मिलेगी किश्मिश को आप राद बर 8-10 घंडे तक पानी भीगो कर रख दें पर कटोरी में पानी उतना डालें जितने में किश्मिश अच्छी तरह से भीग जाए और फिर सुबर खाली पेट पहले किश्मिश का पानी पी लें फिर भीगी हुई किश्मिश को आराम से चबा चबा कर खाएं तो इससे आपको भरपूर लाब मिलेगा क्योंकि किश्मिश को भिगोगर खाने से इसकी तासीर नॉर्मल हो जाती है और इसके पोशक तत्वे भी कई गुना बढ़ जाते हैं किश्मिश का सेवन आप और भी कई तरीके से कर सकते हैं जी हाँ आप चाहें तो दूद में 4-5 भिगो कर छिलेवे बादाम, 1-2 खजूर और 6-8 किश्मिश डालकर शेक बना कर भी पी सकते हैं इससे आपको इंस्टन्ट एनरजी मिलती है या फिर आप चाहें तो किश्मिश को हलवे, खीर, स्मूती या फिर लड्डू में मिला कर भी खा सकते हैं बीगी किश्मिश का सेवन करने का एक और अच्छा तरीका है इससे आप सुबर खाली पेट भीगे बादाम, भीगे चने, भीगे अक्रोट या भीगी मुफली के साथ खाएं तो ये आपके लिए और भी लाबदायक होगा अब हम बात करते हैं दिन भर में कितनी मात्रा में भीगी किश्मिश खाने चाहिए वैसे तो दिन भर में 8-10 भीगी हुई किश्मिश खाना सही माना जाता है और ज्यादा से ज्यादा आप 10-15 भीगी किश्मिश दिन भर में खा सकते हैं पर अगर आप किश्मिश का सेवन बिना भिगोए करते हैं तो आपको इसे खाने की क्वांटिटी कम कर देनी चाहिए क्योंकि किश्मिश की तासीर गरम होती है जर्वत से अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से आपकी शरीर को नुकसान हो सकता है ये तो मैंने आपको बताया भीगी किश्मिश खाने का सही समय, सही तरीका और कितनी किश्मिश खानी चाहिए चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि रोजाना भीगी किश्मिश खाने के क्या-क्या जबर्दस फायदे होते हैं फ्रेंड्स किश्मिश हमारे शरील की पाचन शक्ती बढ़ाने में मदद करती है जी हाँ किश्मिश में उच्छ सरका फाइबर होता है जो पेट की पाचन क्रिया को ठीक करने बहुत ही मददगार होता है इसके साथ साथ अगर आप रोज भीगी हुई किश्मिश का सेवन करते हैं तो कब्ज की समस्या भी दूर होगी किश्मिश में पर्याप्त मात्रा में ग्लूकोश, फ्रक्टोस और काप्स पाया जाता है इसलिए इसका सेवन करने से हमारे शरीर में दिन भर एनरजी बनी रहती है अगर आपके शरीर में आईरन की कमी हो तो आपको किश्मिश का जरूर सेवन करना चाहिए क्योंकि किश्मिश में भरपूर मात्रा में आईरन होता है जी हां रोज भीगी होई किश्मिश खाने से शरीर में हीमोगलोबिन बढ़ता है Friends, भीगी किश्मिश का रोजाना सेवन करने से हमारे शरीर से टॉक्सिक पदार्थ बाहर हो जाते हैं मतलब यह हमारे शरीर को डिटॉकसिफाई करने में मदद करता है भीगी हुई किश्मिश में वाइटमिन A और वाइटमिन E की मात्रा अच्छी होती है और वाइटमिन A और वाइटमिन E तवचा को सेहत मन रखने बहुत ही जादा फायदे मन होते हैं इसलिए अगर आप डेली भीगी हुई किशमिश का सेवन करते हैं तो आपकी स्किन ग्लो करेगी दुस्तों किशमिश में कैलशियम, मैगनेशियम, वाइटमिन D और बोरोन होता है जो हट्डियों को मजबूत करने बेहत मददगार होता है इसलिए अगर आप रोज किशमिश के सांद दूद का सेवन करें तो आपकी शरीम में भरपूर कैलशियम मिलता है क्योंकि ये दोनों ही कैलशियम की बहुत अच्छे स्त्रोथ हैं और हट्डियों की मजबूती के लिए शरीर में कैलशियम का होना बेहत आवश्यक होता है बीगी किशमिश में पोटेशियम और मैगनेशियम भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं और ये मिनरल्स ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं इसमें मौझूद फाइबर कोलेस्ट्रोल लेवल को हमारे शरीर में कम करता है जिससे हमारा हिर्दर स्वस्त रहता है इसके अलावा इसमें धेड़ सारे एंटियोक्सिदेंस गुण मौझूद होते हैं अगर आप जल्दी जल्दी बिमार पढ़ते हो यानि आपका इम्म्यून सिस्टम बहुत ही वीक हो तो आपको रोजाना भीगी हुई किश्मिश का जरूर सेवन करना चाहिए जी हाँ किश्मिश में वाइटमिन सी और बहतरीन एंटियोक्सिदेंस होते हैं जो हमारी इम्म्यूनिटी को बढ़ाते हैं दोस्तों ये तो आप जानते ही हैं कि कोई भी चीज का सेवन अगर हम जरूर से ज़्यादा मात्रा में करते हैं तो वो हमारे शरील को फायदे की जगर नुकसान भी कर सकती है तो आईए जानते हैं कि अधिक मात्रा में किश्मिश का सेवन करने से हमारे शरील को क्या नुकसान हो सकते हैं दोस्तों किश्मिश में फाइबर की मात्रा अधिक होती है तो अगर आप ज़्यादा मात्रा में किश्मिश खाते हैं Friends, किशमिश में glycemic index भी ज़्यादा होता है, इसलिए diabetes के patient को इसे खाने से परेज करनी चाहिए। इसके अलावा किशमिश खाने से कुछ लोगों को allergy की समस्या होती है, तो अगर आपको किशमिश खाने से skin में rashes या skin में खुजली होती है, तो आप इसका सेवन करने से बचें, इसे नखाएं। पूल आप उठा सकें। Bye friends, जल्दी मिलते हैं नए वीडियोज के साथ।